हेलो स्टूडेंट्स, बच्चों, आपका लेसन ट्वेंटी टू के बाद है lesson twenty three use of when ठीक है? तो यूज ऑफ when में आपको क्या पढ़ना है? When means होता है कब, ठीक है? When means कैब है कब, ओके। तो अब आपको इसको मैं रीडिंग करा रही हूँ। इसमें आपको डेली रूटीन बताया गया है कि आपका डेली रूटीन क्या होना चाहिए, ठीक है? तो सब बच्चे ध्यान से इसकी रीडिंग करेंगे। When do you wake up, अब हमें तुम कब उठते हो? तो इसमें बताया I wake up at six o'clock. तो ये ये जो बच्चा है ये बता रहा है कि मैं सुबह छः बजे उठता हूँ। फिर है when do you go to school, उसने पूछा तुम स्कूल कब जाते हो? फिर इसने कहा I go to school at eight o'clock, कि मैं स्कूल किस टाइम जाता हूँ? आठ बजे जाता हूँ। आठ बजे स्कूल जाता है ना, आप में भी बहुत सारे बच्चे आठ बजे स्कूल के लिए चल देते होंगे ना। When do you play, तुम कब खेलते हो? बेटा जैसे आपको सोना ज़रूरी है, खाना ज़रूरी है, पढ़ना ज़रूरी है, तो थोड़ा सा खेलना भी बहुत ज़रूरी होता है। और खेलने के लिए आपको ये मोबाइल फ़ोन वगैरह पे नहीं खेलना चाहिए, थोड़े दौड़ भाग वाले गेम खेलने चाहिए। जैसे आप फुटबॉल खेल सकते हो, बैडमिंटन खेल सकते हो, बैट बॉल खेल सकते हो। तो इसमें क्या होता है, आपकी एक्सरसाइज भी हो जाती है, ठीक है। तो इन्होंने पूछा when do you play, तुम कब खेलते हो? I play in the afternoon, मैं दोपहर को खेलता हूँ। तो सर्दियों में क्या कर सकते हैं हम, दोपहर में खेल सकते हैं, शाम को तो ठंड हो जाती है, तो आप रजाई में बैठ के आराम से पढ़ सकते हो। लेकिन खेलने के लिए आप एक टाइम इसने, वैसे भी स्कूल में भी आपको गेम पीरियड भी होता है, तब भी खेलते हैं बच्चे। When do you study, तुम कब पढ़ते हो? इसने पूछा तुम कब पढ़ते हो, तो इसने क्या बताया, I study in the evening. Evening मतलब शाम, मैं शाम को खेलता हूँ, ठीक है, वो शाम को पढ़ता हूँ। ये पढ़ रहा है ना बच्चा, और इसकी वॉच में क्या टाइम हुआ है, सिक्स, सिक्स बजे है ना, तो सिक्स, ये इवनिंग वाले सिक्स हैं, क्योंकि सुबह तो वो उठा था और शाम को वो पढ़ रहा है। फिर पूछा है when do you go to bed, तुम बेड पे कब जाते हो, मतलब तुम सोने कब जाते हो। I go to bed at nine o'clock, मैं नौ बजे बेड पे सोने चला जाता हूँ। बच्चों को नौ बजे तक सो जाना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, आप लोग सुबह उठ नहीं पाते हो, फिर मम्मी भी परेशान रहती हैं उठाने में, इसलिए आपको सबको नौ बजे तक सो जाना चाहिए। फिर है आपका इसका ही बुक वर्क है। अब इन्होंने पूछा है, ये आपका वेयर और वैन दोनों वाला, दोनों ही लेसन का बुक वर्क है इसमें। इन्होंने पहले पूछा है वेयर is the cow, काऊ कहाँ है? तो ये काऊ कहाँ है? पेड़ के नीचे है। तो क्या आ जाएगा? The cow is under the tree. क्या आएगा? The cow is under the tree, पेड़ के नीचे है। फिर इन्होंने पूछा वेयर is the man, तो मैन कहाँ है? कार के अंदर ही तो होगा। तो क्या हो जाएगा? The man is, the man is in the car. Okay. फिर है where is the boy, boy कहाँ है? तो बॉय कहाँ है? चेयर के ऊपर है ना, चेयर के नीचे नहीं है, अंदर भी नहीं हो सकता चेयर के, क्योंकि चेयर तो फ्लैट होती है। तो क्या आ जाएगा? The boy is, क्या आएगा इसका? The boy is on the chair. Okay. फिर है वेयर is the cup, अब कप कहाँ है? एक कप कहाँ पे होगा? ना तो ये इन आएगा, ये ऑन the table. जैसे ऑन the chair, ये भी चेयर के ऊपर है तो ये भी टेबल के ऊपर ही है ना, तो इसके लिए क्या आ जाएगा? The cup is on the table. ठीक है, तो आपको ऐसे ही इन सारे क्वेश्चंस को फिल करना है। फिर आपका when do you wake up, आप कब उठते हो, यहाँ आपको उसका टाइम फिल करना है जिस टाइम आप उठते हो। When do you play, आप किस टाइम खेलते हो, इन्होंने बताया था सिक्स पी एम आएगा यहाँ, क्योंकि शाम को खेलता है ना वो। When do you go to bed, आप सोते कब हो, ये नाइन, यहाँ पे नाइन आ जाएगा। फिर when do you take lunch, lunch किस टाइम करते हो आप, वन पी एम। ठीक है, एक बजे तक कर लेते हैं ना lunch. When do you take dinner, और डिनर कब करते हो तुम, एट पी एम। ठीक है, आठ बजे तक हम डिनर कर लेते हैं। तो ये आपको अपने अकॉर्डिंग ही भरना है, जिस टाइम आप करते हो वो ये टाइम आपको अपने हिसाब से फिल करना है। ओके स्टूडेंट, तो इस वर्क को आप कंप्लीट करेंगे, ओके, और अच्छे से रीडिंग करेंगे। Have a nice day, thank you.